श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। मित्रों, आप सभी लोगों का मेरे चैनल में, जिसका नाम है Palm Blog, में स्वागत है। और आज हम कुछ विशेष चर्चा करेंगे केतु ग्रह पे। केतु ग्रह हमेशा से रहस्यमय रहे हैं और जितना भी ज्योतिष में और जो हमारे समुद्र शास्त्र में इनको परिभाषित किया गया है, जितना भी किया गया है, सब कम है। क्योंकि केतु को प्रिडिक्ट करना, उनका मूल्यांकन करना और उसमें से कुछ परिणाम निकालना ज़रूरी नहीं होता है मित्रों कि वो सारे परिणाम सही होंगे। केतु ही एक ऐसे ग्रह हैं जो ज्योतिषों को भी छका देते हैं और उनको पल पल बदलती परिस्थिति, पल पल बदलती दशा, ये सबके कारक होते हैं। कारक अच्छे भी होते हैं, कभी-कभी हमें कुछ नायाब चीज़ें दे जाते हैं। केतु को मित्रों मोक्ष का ग्रह कहा गया है। ये यदि जीवन में हमें कहीं मोक्ष, जो हमारा लक्ष्य है मनुष्य जीवन का, उसे प्राप्त करने की जो हम कोशिश करते हैं, सुबह उठ के अपने कर्म से लगकर, अपने धर्म से लगकर, अपने लोगों के साथ, अपने प्रायोजनों में, अपनी लक्ष्मी कमाने में और फिर जीवन जीकर मुक्ति को प्राप्त करने में हमें बहुत सहायता करते हैं। केतु ही वो ग्रह हैं जिसे भगवान शंकर ने तैनात कर रखा है कि ये मोक्ष को प्रदान करेंगे। है ना बड़ी अजीब बात मित्रों। कभी-कभी केतु हमें इतनी नायाब चीज़ें दे जाते हैं। देखिए, हथेली पे पहले हम चर्चा कर ले कि केतु बनते कहाँ हैं। केतु बनते हैं, ये हमारा शुक्र का पर्वत होता है और ये हमारे चंद्र का पर्वत होता है। इन दोनों के बीच में ये जो आप जगह देख पा रहे हैं, मैं और उसको मैग्नीफाई करता हूँ, ये जो बीच की जगह आप देख पा रहे हैं और ये जो हमारा मणिबंध है, ये जो हमारा पहला मणिबंध है, इसके ऊपर वाले स्थान पे केतु का पर्वत होता है। यहाँ बनते हैं केतु। केतु कभी-कभी हमें एक ऐसी नायाब चीज़ें दे जाते हैं जो दूसरों के पास में नहीं है। उदाहरण, जैसे हमको भी मकान चाहिए, सभी लोगों को घर में रहने का मकान चाहिए, गाड़ी चाहिए, बंगला चाहिए, सबको मिलता है जो मेहनत करता है, जो किस्मत वाला होता है। लेकिन केतु उसमें क्या विशेष रंग दे देते हैं, आपका घर की जगह महल बना देंगे। किसी के पास साधारण का कार है, आपको जो है विश्व स्तर की कार दे देंगे, मर्सिडीज़ दे देंगे, रॉयल रॉयस दे देंगे। ये केतु का प्रभाव है। केतु फ़िल्मों में सुपरस्टार बना देते हैं व्यक्ति को। स्टार तो आपने बहुत सारे देखे, लेकिन कभी-कभी आप देखेंगे कोई सुपरस्टार जैसे अमिताभ बच्चन, राजेश खन्ना, इन लोगों ने जो जीवन जिया है, जो नायाब चीज़ें मिली है, केतु ने दी है। इस मॉडल हथेली में भी मैं देख पा रहा हूँ कि देखिए यहाँ पे एक बहुत अच्छा सा साइन, मैं मछली का तो नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन लगभग उसी तरीके का एक साइन बना हुआ है। यदि इस तरीके के साइन अगर केतु पर है, कोई ट्रायंगल बना हुआ है या कभी स्क्वायर बना हुआ है या झंडे का झंडे का अगर आप साइन देखते हैं ऐसे दिव्य साइन, तब ऐसे लोगों का केतु बहुत अच्छा होता है। केतु कभी-कभी इतनी अच्छी नायाब चीज़ देता है, जादूगरों को जादू की विद्या केतु देते हैं। केतु जब, मित्रों मैं एक बात आपसे बोलना चाहता हूँ, इस बात को बहुत ध्यान से सुने। कभी-कभी जब कभी किसी केतु ने, केतु पर्वत ने कभी किसी इंसान को इतना कुछ दे दिया और इंसान वो व्यक्ति वो जातक या जातिका ये महसूस करता है कि मैं तो इस, मैं तो इतने के काबिल नहीं था, फिर ये इतना सारा धन कहाँ से आ गया। मित्रों वो केतु का प्रभाव होता है। केतु का प्रभाव को समझिए जीवन में। यदि आपको ऐसा कहीं महसूस होता है कि मेरे पास जो एकदम से धन आ गया जिसके मैं योग्य नहीं था, ये कैसे हो गया, ये केतु देते हैं। और मित्रों अगर ऐसा धन आपके पास में आए तो केतु का मंत्र जरूर पढ़ें, नहीं तो जिस तरीके से आया है उस तरीके से चला जाएगा, जितने झटके से आया है उतने झटके से चला जाएगा। केतु जब संपत्ति देते हैं अकूत, आपको क्या करना है, उस संपत्ति को अचल संपत्ति में परिवर्तित कर देना है, तब वो संपत्ति आपके पास टिक जाती है। अगर उसे हम तरलता के रूप में, स्वरूप में रखते हैं, लिक्विडिटी के रूप में रखते हैं, कैश के रूप में हम उस पैसे को रखते हैं, वो खर्चे हो जाते हैं। तो केतु का ज्योतिष में ये जरूर कहा, ये बहुत अलग से और समझा कर कहा गया है कि केतु का धन हमें कहीं निवेश करना चाहिए, हमें उसकी अचल संपत्ति बनाना चाहिए मित्रों, तब वो धन आपके पास टिकता है। केतु का मंत्र हमें पढ़ना चाहिए। केतु एक ऐसे ग्रह हैं मित्रों कि जैसे मैं अपनी दूसरों की बात मैं नहीं करता हूँ, मैं अपनी बात करता हूँ। मेरे पास जितने भी क्लाइंट आते हैं, जितने भी जजमान आते हैं ज्योतिष के ऊपर चर्चा करने के लिए, अपनी कुंडली दिखाने के लिए, मैं सभी को एक ही चीज़ बोलता हूँ कि कुछ करो चाहे ना करो, लेकिन ओम केम केतवे नमः ये हमेशा करें आप, क्योंकि केतु किसी का भी जीवन बदल सकता है और परिवर्तित अर्श से फर्श पर पहुंचा सकता है और और फर्श से अर्श पर भी ला सकता है। बहुत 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 गहनता से इस विषय को समझिए, केतु की शक्तियों को। केतु जब छदम उन्नति देते हैं तब भी हमें सावधान रहना चाहिए। केतु जब हमें दारुण दुख दे देते हैं, मान लीजिए कि कोई व्यक्ति को ये समझ में नहीं आ रहा है कि जीवन में एकदम से उसके पास कितने सारे दुख आ गए। अब अगर दुख आ गए हैं उसके पास एकदम से और अकल्पनीय दुख आ गए, उसने कभी उसने कभी सोचा नहीं था, जिसको हम अनसीन दुख कह सकते हैं, जो हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, भविष्य नहीं देख, भविष्य में हमें नहीं पता कि जैसे हमारे घर पे वज्रपात हो जाए और कुछ मेंबर्स हमारे फैमिली मेंबर मृत हो जाए, मैं एक उदाहरण देके समझा रहा हूँ, तो ये तो अकस्मात हो गया, सब कुछ यकायक हो गया। ये केतु की मारक शक्ति होती है मित्रों। केतु ऊपर भी नीचे से धूल से व्यक्ति को सितारा बना सकते हैं, सितारे से धूल में परिवर्तित कर सकते हैं। केतु एक ऐसे ग्रह हैं मित्रों जो हमारे दिमाग को पकड़ते हैं, हमारे मन को पकड़ते हैं और हमारे मन में जो हमारे ब्रेन के अंदर एक पार्ट होता है जिसे हम कहते हैं सेरिब्रम। तो इस सेरेब्रम जो हमारा इंटेलिजेंस पार्ट है, जहाँ से हम सोचते हैं, जहाँ से हम भाषा निकालते हैं, जहाँ हमारी स्मृति है, कहाँ हमारा घर है, कहाँ हम हमारा कार्यस्थल है, कौन सा दोस्त हमारा कहाँ रहता है, ये सब ब्रेन में सेरेब्रम ही डिफाइन करता है और उसके कारक देवता केतु हैं। केतु मोटर मोटर न्यूरॉन से संबंधित प्रॉब्लम दे सकते हैं। स्टीफन हॉकिंस बहुत बड़े वैज्ञानिक थे जो उनका शरीर हिल नहीं पाता था, ये नीच केतु का प्रभाव था। इसका सीजोफ्रेनिया, जब हम अपने मस्तिष्क की जो यादाश्त है, जो हमारी यादाश्त जहाँ रखी हुई होती है, हम उसे मूल्यांकन नहीं कर पाते। कभी-कभी हम कभी-कभी जो व्यक्ति सीजोफ्रेनिया से पीड़ित होता है वो अपने भाई को नहीं पहचान पाता, अपने बच्चे को, अपनी पत्नी को भूल जाता है।
केतु जब खराब हो जाए मित्रों, तब व्यक्ति के दिमाग को पकड़ते हैं और व्यक्ति मरने मारने पर उतारू हो जाता है। केतु आग, रसायन से बड़ा नुकसान कर सकते हैं। ये हमारी पढ़ाई को चौपट कर सकते हैं, हमारा एक अच्छा खासा धन गायब कर सकते हैं। पराई स्त्री का प्रभाव हमारे दिमाग पे आ जाए। जब पराई स्त्री का कोई प्रभाव हमारे दिमाग पे आता है, हम अपने प्रायोजन से हट जाते हैं, हमसे व्यापार नहीं होता। ये केतु की नकारात्मक शक्ति है। केतु ने पकड़ लिया तो सबसे पहले वो मन को पकड़ते हैं और मन गया तो सब गया। इस वीडियो बनाने का जो मेरा खास पर्पस है, मेरे कुछ क्लाइंट, मेरे कुछ जजमानों ने यह हमेशा बोला कि केतु का एक अचूक उपाय आप अपने वीडियो में डालिए कि केतु का क्या अचूक उपाय हो सकता है। तो मित्रों, केतु का सबसे अच्छा उपाय, चाहे आपके केतु अच्छे हैं, अगर अच्छे हैं तो उसे स्थायित्व रखना आपकी जिम्मेदारी है, अगर वो खराब हैं तो उनको अच्छा करना और अच्छा कर कर स्थायित्व रखना। केतु सामान्य स्तर पर कभी नहीं होते हैं, या तो वो ऊंचे होते हैं या वो हमेशा नीचे होते हैं। लेकिन अगर हमें उनको सामान्य स्तर पे बना के रखना है, ओम केम केतवे नमः, पहला उपाय नोट करिए। तो ये मंत्र का जाप अपनी इच्छा अनुसार जितनी भी जातक में शक्ति हो, 11 बार, 21 बार, एक माला, एक माला जरूर करना चाहिए प्रतिदिन, तब हमको जीवन में कुछ नायाब चीज़ों की प्राप्तियाँ हो सकती है। दूसरा उपाय समझिए मित्रों, ये बड़ा रहस्यमय है कि केतु हमारे ननिहाल को भी आ, बताता है, हमारी नानी का घर और हमारे ससुराल के घर को भी ये दिखाता है। तो मित्रों, दूसरे उपाय में अगर किसी का केतु खराब है तो आप अपने ससुराल से सोने का सामान हमेशा मांगिए। जवाहरात सोने नहीं, सोना जिस पे हम शयन करते हैं, जैसे पलंग। अगर आप पलंग पे नहीं सोते, दरी पे सोते हैं, चटाई पे सोते हैं, तो चटाई मांग लीजिए उनसे, उन उनसे दरी मांग लीजिए, गद्दा मांग लीजिए, रजाई, चादर और तकिया ज़रूर मांगिए। तो अगर कोई व्यक्ति का खराब केतु है, उसे अच्छा करना है, तो ये दूसरा सर्वोत्तम उपाय है कि वो अपने ससुराल से शयन सामग्री मांगे और उस शयन सामग्री जब उसके घर पर पहुंच जाए तो उस पे ज़रूर केतु का मंत्र पढ़कर गंगा जल छिड़किए और उसे अपने शयन कक्ष में ले जाइए, उस पर आराम करिए। आपका केतु सर्वोत्तम होगा, अच्छा होगा, विस्मय से लैस होगा, नायाब चीज़ों को प्रदान करने वाला होगा। मुख प्रसन्न, तन तेज बिराजा, ये सब चीज़ें केतु प्रदान करेंगे। मित्रों, यदि आपको मेरा ये वीडियो केतु का सर्वोत्तम उपाय अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए अपने मित्रों में, अपने परिवार में। जीवन अपना स्वयं भी अच्छा बनाइए और दूसरों की भी मदद करिए। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। बने रहिए।